भाग्य ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या कर्म? कर्म इंपॉर्टेंट कि भाग्य। भगवान जी कुछ मदद करेंगे क्या? हाँ, कर्म करेंगे तब, है ना। इसलिए कहा जाता है कि God helps those who help themselves, है ना। जो स्वयं की मदद नहीं करता उसको भगवान भी मदद नहीं करते। यानी भगवान तब ख्याल रखेंगे, बिल्कुल ख्याल रखेंगे, जब अंठानवे प्रतिशत आपने उनका ख्याल रखा है। ये कैसे हो सकता है कि हमने उनका ख्याल नहीं रखा? ख्याल रखा मतलब काम नहीं किया, है ना। क्योंकि भगवान को कुछ खिलाने से वो नहीं मानते, क्योंकि उनको तो हंसी आती होगी कि सारा तो मेरा ही दिया हुआ है, मेरा ही चीज़, उसमें से एक दो ये क्या कर रहा है। जितने प्रकृति के फ्रूट्स हैं, फल हैं, वो सब किसका बनाया हुआ है? तो उन्हीं के बनाए हुए चीज़ों को, पूरी सृष्टि उनका ही घर है, तो हम उनको एक छोटा सा घर बना देते हैं। नहीं, पूरा इतना बड़ा बिल्डिंग उनका, पूरी कायनात किसकी है? भगवान की ही तो है। इतनी बड़ी कायनात में वो रहते हैं और हम उनके लिए फिर क्या कर देते हैं? कितने चालाक हैं हम लोग, है कि नहीं? उनके ही बनाए हुए घर में हम लोग रहते हैं और फिर उनके लिए फिर क्या कर देते हैं? एक और छोटा सा घर, उन्हीं का सारा कुछ दिया हुआ है, तब भी हम उनको खाना खिलाते हैं। नहीं, इसका मतलब है कि जो आगे अग्र, इसी को कहेंगे अग्र सोची सदा सुखी, सुना होगा। जो आगे सोचता है सदा सुख, यानी अगला खेती आगे आगे, ये आपसे पूछा गया सेम, ये तीनों एक ही चीज, अगला खेती यानी पहले जो जाग जाता है, इसलिए कहा जाता है, एक प्रवर्ब है कि जिसने सुबह को जीत लिया उसने पूरे दिन को जीत लिया है। भाई जो सुबह सुबह ही कोई दस बजे उठ रहा है, इसका मतलब कि सारा दिन उसका क्या होगा। जिसने सुबह को जीत लिया उसने पूरा दिन जीत लिया। कहने का मतलब है कि जो सबसे आगे रहेगा, तैयारी एक दो दिनों में नहीं होती कि भाई अभी हमको देना है सितंबर में एग्ज़ाम और हम अभी होली के बाद सोचेंगे, थोड़ा अंगड़ाई लेंगे होली वगैरह बीतने के बाद, नहीं। और फिर निबंध की तैयारी कब करेंगे? पीटी देने के बाद, तब तक चीज़ें। और सेम ऐसा ही निबंध IAS में भी पूछा गया है, यानी ऐसा नहीं कि निबंध की तैयारी बिल्कुल अनलिमिटेड है। आप देखेंगे कि एक ही भाव और एक ही थीम पर कई सारे निबंध पूछे गए। यस, हाँ हाँ हाँ, सिविल सेवा 2022 का सवाल हम लोग देखते हैं। इसका मतलब है सिविल सेवा 2022, सिविल सेवा मतलब IAS का एग्ज़ाम। देखिए क्या पूछा, छप्पर मरम्मत करने का तभी है जब खिली हुई हो। ये सवाल कब पूछा गया? IAS में पूछा। सेम सवाल है। तो जो बिहार पीसीएस में पूछा गया वही सेम सवाल ये IAS 2022 में पूछा। इसका मतलब क्या है कि छप्पर मरम्मत करने का सही समय नहीं, समय तभी है जब धूप खिली हुई हो। धूप खिली हुई हो मतलब जैसे अभी का जो समय, अब कहेंगे नहीं जी हम तो जुलाई में जा कर के छप्पर मरम्मत करेंगे, नहीं, ये वही बात हुआ। यानी एग्जाम है सितंबर में तो सितंबर में छप्पर मरम्मत करेंगे, नहीं। तो IAS में भी वही सवाल पूछा गया जो बिहार पीसीएस के निबंध में पूछा गया। छप्पर मरम्मत करने का सब समय तभी है, सही समय जब धूप खिली हुई हो, यानी जब मौसम साफ हो। जब मौसम खराब हो ही जाएगा उस समय बरसात के दिनों में कोई छप्पर मरम्मत करता हो तो बताइए वो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। इसका मतलब है कि छप्पर मरम्मत करने का सही समय कब है? जब बरसात से काफ़ी पहले, यानी जब धूप खिली हुई हो, यानी पहले से ही आपको प्रतिबद्ध रहना पड़ेगा। समय समय और अवसर किसी की प्रतीक्षा नहीं करता। यही निबंध पूछा गया और यही बात ये IAS में पूछा गया और बिहार पीसीएस में आपसे पूछा गया, जो कहा भी गया कि भोज घरी, ये लोकोक्ति है और लोकोक्तियाँ सामान्यतः किस पर आधारित होती हैं? व्यंग पर आधारित, क्योंकि ये लोक जीवन में कही गई उक्ति, लोक जीवन में प्रचलित और स्वीकृत, लोक जीवन में प्रचलित है और व्यंग आधारित है। भोज घरी कोहड़ा कहने का मतलब आप पर व्यंग किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि ये संभव नहीं है। और 68 में क्या पूछा गया? अभी क्या लिखा था आपने, कौन सा? हाँ, अगला खेती आगे आगे। तो ये तीनों निबंध एक ही है, अगला खेती आगे आगे, अगला खेती, यानी पिछला खेती भाग्य पर आधारित, भाग्य आधारित। भाग्य आधारित का मतलब है इसमें संदेह है, संदेह, सफलता में संदेह कि जो आगे तैयारी करेगा सफल कौन होगा? जो पहले से तैयारी करेगा। अगला खेती आगे आगे चलता है, यानी समय आधारित कर्म या प्रबंधन। इसलिए कहा गया, आपने सुना होगा कि जिन खोजा तिन पाइयाँ गहरे पानी पैठ।
पहले से तैयारी करनी पड़ेगी। जो खोजता है उसको मिल ही जाता है, सबको मिल जाता है। लेकिन अगर बाद में आप तैयारी करेंगे, पिछला खेती करेंगे, तो भाग्य पर आधारित होगा। नहीं, अब कोई जनवरी से ही तैयारी कर रहा है और आपसे भी कोई पहले से कर रहा होगा, हो सकता है कि नहीं? तो तैयारी किसकी अच्छी होगी, जो सितंबर में करेगा उसकी या जो पहले से कर रहा है उसकी? क्योंकि एक दिन में तैयारी होगी नहीं। और अभी 2024 का इलेक्शन है, जो पहले से लगा होगा लोकसभा की तैयारी में, वो आगे बढ़ेगा नहीं। और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कहेंगे अच्छा चुनाव आयोग का अभी क्या आने दीजिए, नोटिफिकेशन आ जाने दीजिए। नहीं तो सफलता में क्या लगता है, वक्त लगता है। ठीक उसी तरह से कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जिसमें पहले से प्रबंधन आवश्यक न हो। ठीक है, हर क्षेत्र ऐसा है, राजनीति हो, अर्थव्यवस्था हो, अध्ययन हो, स्वास्थ्य हो, खेल हो। मान लिया कि कोई खेल में बेहतर करना चाहता है तो तैयारी कब से करेगा वो? जब युद्ध का आगाज हो जाएगा तब या पहले से? पहले से करेगा। तो ये तीनों का मतलब छप्पर मरम्मत करने का समय तभी है जब धूप खिली हुई हो, और यानी जब पहले से छप्पर मरम्मत करने की तैयारी करनी पड़ेगी। जब बरसात आ ही जाएगी तो आप नहीं कर पाएंगे, अगला खेती आगे आगे। ये तीनों निबंध, तो इसी निबंध को आज हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो कुछ लिख सकते हैं क्या? एक पैराग्राफ लिखिए जरा, देखें कैसे लिखते हैं आप लोग। अब तो समझ ही गए इसके बारे में, है ना? ज़्यादा नहीं, पचास शब्द, तीस शब्द, बीस शब्द, है ना? लिख के ज़रा देखिए तो कैसे लिखते हैं, तो प्रैक्टिस भी करेंगे, फिर हम लिखवाते भी हैं। इसी को और भी पूछा जा सकता है कि आग लगने पर कुआं नहीं खोदा जाता, सुना है? कई लोग कहेंगे जी आग लग जाएगा तब कुआं खोदेंगे, तब उसमें से पानी निकलेगा, तब हम आग बुझाएंगे, ऐसा कुछ लोग सोचते होंगे। लिख के देखिए तो कितने, एक सुना होगा आप, आपने कि आज करे सो कल करो, कल करे सो परसों, जल्दी जल्दी क्यों करते हो, जीना है अभी बरसों। नहीं तो ये सही है, गलत है? क्यों गलत है? आज जो करना है हम कल करेंगे, अभी जो निबंध पढ़ना है कब पढ़ेंगे? सितंबर अक्टूबर। आज करे सो कल करो, है ना, कल करे सो परसों, जल्दी जल्दी क्यों करते हो? देखिए, अच्छा ये, हाँ, ये वाला सही। कैसे प्रारंभ करते हैं, प्रारंभ करके बताइए, फिर हम लोग सिखाएंगे आपको। पाँच छः लाइन एक पैराग्राफ लिखिए, जो पचास शब्द जिनका हो गया हो दिखा भी सकते हैं। दो विकल्प है, या तो दिखाना या तो पढ़ना। एक तीसरा विकल्प है जो कोई नहीं है ना। ये तीन विकल्पों में से कोई एक विकल्प का इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो सर नहीं लिख पाए, दूसरा ये विकल्प है कि दिखा देना।
एक विकल्प है जो अपनी सीट्स एक एक करके, हाँ एक एक करके। चलिए जी, गुड। हाँ तो हम लोग अब पढ़ते हैं, प्लस का कहाँ से नहीं, तो हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले तो कुछ बात, बेसिक बातें ध्यान रखनी है। आपको लिखना कितना है, 700 शब्द में लिखना है। टोटल कितना लिखना है, 700 वर्ड्स में लिखना है। और एक समस्या आती है, सबसे पहली समस्या कि पहली समस्या ये आई कि विषय की समझ, यानी टॉपिक की समझ। सबसे पहले तो ये तो हम लोगों ने समझ लिया कि कहता क्या है ये। खोज घड़ी कोहड़ा या छप्पर मरम्मत करने का समय तभी है जब धूप खिली हुई है, यानी ये समय के महत्व को बता रहा है, कर्म के महत्व को बता रहा है। और ये कह रहा है कि जो आगे सोचेगा वो सुखी रहेगा, वो सफल होगा। तो हमने विषय समझ लिया। विषय समझ के दो आधार हैं, एक को कहते हैं रीड द लाइंस और एक को कहते हैं रीड बिटवीन द लाइंस. ये दोनों समझना है। लिखना इस पर है, इस पर नहीं लिखना, ये केवल समझना है। रीड द लाइंस क्या है, समझना है। लिखना किस पर है, रीड बिटवीन द लाइंस. अब थोड़ा इसको भी समझ लें। रीड द लाइंस का मतलब है सरल अर्थ, यानी क्या कहा गया है, और इसका मतलब है विशेष अर्थ, यानी क्या कहना चाहते हैं। तो हर टॉपिक के ये दो मतलब होते हैं, ठीक है। आप कोई भी बात कहते हैं इसके दो मतलब होते हैं, एक तो जो आपने कहा और एक जो आप कहना चाहते हैं, दोनों में थोड़ा अंतर होता है। जैसे ये कहा गया भोज घड़ी, ये कहा गया कि भोज के समय कोहड़ा नहीं रोपा जाता, ये सरल अर्थ है। इस पर इसको आधार लेकर के आपको निबंध अंक इसी पर मिलेंगे, अंक इस पर नहीं मिलेंगे। जैसे कई कॉपियों में ये था कि जब भोज होता है तब सुबह सुबह कोहरा रोपा जाएगा तो शाम को कैसे फल देगा, ये सब नहीं लिखना है। क्लियर हुआ? हाँ, यानी सरल अर्थ नहीं लिखना है। सरल अर्थ केवल समझने के लिए होता है। लिखना किस पर होता है कि वो निबंध कहना क्या चाहता है, कहना चाहता है समय के महत्व को, समय का महत्व। ये कहना चाहता है कि आगे सोचिए, अग्र सोचिए। वो कहना चाहता है कि पूर्व में प्रबंधन जरूरी है, प्रबंधन आवश्यक। तो आपको निबंध इस पर लिखना है, वो तो कहा गया है नहीं। जैसे कहा गया कि छप्पर मरम्मत करने का समय तभी है, तो आप ये नहीं लिखेगा कि छप्पर जी बांस से बनता है, इसको हम मरम्मत कर ना, मरम्मत पर, तो सरल सरल अर्थ नहीं लिखना है।
अगर लिखना भी है तो एक लाइन से ज़्यादा नहीं लिखना, क्योंकि वो तो अंडरस्टूड है, है ना, तो उस पर परीक्षक मार्क्स नहीं देगा, अंक नहीं देगा। तो कोशिश करना है कि उसको एक्सप्लेन ज़्यादा से ज़्यादा एक दो लाइन में कर पाएंगे आप। अगर कोई विद्यार्थी सात आठ लाइन उसी को एक्सप्लेन कर रहा है, इसका मतलब है कि वो इस बातों को कम समझ रहा है, ठीक है। तो उस पर, पर जो परीक्षक है वो जल्दी से या तो क्रॉस करेगा या फिर उसको आगे बढ़ जाएगा और औसतीकरण मार्क्स आपका कैसा कर देगा, औसत एवरेज कर देगा। तो हमेशा जो रीड बिटवीन द लाइंस है, यानी जो कहना चाहता है, यानी जो विशेष अर्थ है, इसी पर निबंध लिखा जाता है। और इस पे मुश्किल से आप दो तीन वाक्य जो है वो अपना निवेश कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो कोई भी निबंध हो तो आप देखिए कि उसका मीनिंग क्या है, यानी उसका विशेष अर्थ क्या है, और उसी को केंद्र में रखते हुए, और प्रारंभ यहीं से करना है। प्रारंभ जो है इन बातों से ही, इससे जुड़ा हुआ, अगर इससे प्रारंभ करेंगे तो अच्छे अंक नहीं मिलेगा, है ना। यानी कुछ भी, जैसे हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार, ये हो गया लोकोक्ति। अब कोई कहे कि हाथी चौपाया जानवर है, वो बलवान जानवर है, ऐसा लिखेंगे तो समझ गए, ऐसा लिखेंगे तो अंक नहीं आएगा। जैसे मूस मोटई है, मूस चूहा होता है, समझ में आ गई बात। यानी एक हुआ रीड द लाइंस, सरल अर्थ, ये केवल समझने के लिए, लिखना इस पर है। क्लियर हो गया? आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो सरल अर्थ है, जो कहा गया है और जो कहना चाहते हैं, दोनों में अंतर है। अंतर है या नहीं? ये आप घर परिवार सब जगह आप समझते होंगे, घर परिवार में आप भी किसी को कुछ कहते होंगे लेकिन कहना कुछ और चाहते होंगे, है ना। तो कहना जो चाहते हैं वो वहाँ तक ट्रांसफ़र होना चाहिए, वहाँ तक संप्रेषित होना चाहिए। क्लियर पिक्चर हुआ? तो पहली पहली सावधानी ये कि हम लोग जो शब्दार्थ है, इसी को हम कहेंगे शब्दार्थ, शब्द का अर्थ, शब्द का अर्थ। तो शब्द का अर्थ कितना आप खर्च करें, भोज का मतलब क्या होता है, घड़ी का मतलब क्या होता है, कोहड़ा का मतलब क्या होता है। तो शब्दार्थ पर कम ध्यान देना है, हमेशा ध्यान किस पर देना है, विशेष अर्थ पर। पहली बात तो ये। अब हमारे सामने दूसरी चुनौती आती है कि हम प्रारंभ कैसे करें। तो पहली चुनौती हमने फेस कर लिया कि जी इसका सरल अर्थ क्या है और इसका विशेष अर्थ क्या है, दोनों जान गए। अब दोनों जानने के बाद आपकी दूसरी चुनौती क्या आती है कि हम निबंध का प्रारंभ कैसे करें, ये चुनौती आती है। ठीक है, तो देखते हैं। यहाँ तक आपके मन में कोई डाउट हो तो पूछिए।
कोई डाउट नहीं है। इसका मतलब कोई भी निबंध हो, चाहे वो क ख का हो या फिलॉसफी से जुड़ा हुआ हो या साहित्यिक से जुड़ा हुआ हो, जितने भी निबंध पूछे जाते हैं उसका कुछ विशेष मीनिंग होता है। आप भी कुछ बात कहते हैं तो उसका मीनिंग होता है। आप क्रोध से कहिए, प्रेम से कहिए, जल्दी में कहिए, जैसा भी जो भी आप कहते हैं उसका क्या होता है, हाँ, कुछ अर्थ होता है। एक तो सरल अर्थ होता है और एक क्या होता है, विशेष अर्थ होता है। नहीं होता है या नहीं? प्रेम में, क्रोध में, झगड़े में, है ना, हम तुमको दिखा देंगे, तो दिखा देंगे का मतलब विशेष कुछ और मतलब होता है। नहीं मुझे भाई क्या दिखा दोगे, कॉपी दिखा दोगे, कलम दिखा दोगे, नहीं, तो इसका मतलब है कि विशेष अर्थ आपको समझना पड़ेगा। तो अब हमारे पास दूसरी चुनौती है कि प्रारंभ कैसे करें, तो इसको देखते हैं प्रारंभ कैसे करें। इसको आप कहते हैं इंट्रोडक्शन कैसे लिखें, या इसी को कहेंगे भूमिका कैसे लिखें, या इसी को कहेंगे कि परिचय कैसे लिखें। ये सब अलग अलग शब्द है कि हम प्रारंभ कैसे करें और भूमिका कैसे लिखें। ये ठीक वैसे ही है, सोचिए कि आपके घर में कॉपी जांचने में कितना समय लगाएगा एक परीक्षक। आपके तीन निबंध हैं कॉपी में, और तीन निबंधों को जांचने में कितना समय लगाएगा, क्या उम्मीद करते हैं आप, <laughs> कितना समय लगेगा? आप इमेजिन कीजिए कि आपकी कॉपी को चेक करने में वो व्यक्ति कितना समय लगाएगा। तीन निबंध हैं या चलिए एक निबंध है, कितना समय लगाएगा? दो तीन मिनट लगाएगा, यानी मैक्सिमम वो चलिए पाँच मिनट अगर लगाता है तो पंद्रह मिनट लगा ले, मैक्सिमम है ये, नहीं ये मैक्सिमम टाइम है, मिनिमम तो कुछ भी लगा सकता है, है ना। मैक्सिमम अगर बहुत अच्छे से भी देखेगा एक निबंध पाँच मिनट में देखेगा, इससे ज़्यादा समय नहीं लगाएगा। तो पंद्रह मिनट टोटल अगर तीन निबंध आपने लिखा है। ठीक वैसे ही है कि पंद्रह मिनट के लिए आपके पास कोई गेस्ट आता है, आपके घर में कोई अतिथि आता है कि भाई हमारे पास कितना समय है, पंद्रह मिनट का समय है। तो उस पंद्रह मिनट में उसके साथ आप क्या-क्या बिहेव कीजिएगा, जो जो हाँ जी बताइए क्या-क्या करेंगे। आपको सूचित कर दिया गया है कि पंद्रह मिनट के लिए कोई आपके घर पे आ रहा है, तो एक तो आप गंदे ड्रेस में जाएंगे उसके पास, नहीं हाँ रेडी रहेंगे, तो आपको सूचित कर दिया है कि हम आपकी कॉपी चेक करेंगे, तो आपकी कॉपी कैसी रहनी चाहिए, नहीं सुंदर रहनी चाहिए कि वो देखे और देखता ही चला जाए, नहीं कैसी रहनी चाहिए कॉपी, सुंदर रहनी चाहिए, क्योंकि पहले से सूचित किए हुए हैं कि हम आपकी कॉपी चेक करेंगे और मेरे पास कितना समय है, पंद्रह मिनट का समय है, तो आप तो गंदे से उसको प्रस्तुत नहीं करेंगे, करेंगे क्योंकि पहले से सूचना दी गई।
पहले से क्वेश्चन आपने लिखा हुआ है, आपने उसके लिए तैयारी की है कि हमारी कॉपी को कोई पंद्रह मिनट देखेगा। तो सुंदर कॉपी, सुंदरता का मतलब क्या है? यानी चलिए फिर से लिख रहे हैं, कॉपी की क्या होनी चाहिए? पंद्रह मिनट का समय सुंदर होनी चाहिए। यानी जो हैंडराइटिंग है वो क्या होनी चाहिए? पठनीय तो हो ही, सुंदरता तो सापेक्षिक एक रिलेटिव वर्ड है, लेकिन पठनीय तो है, पठनीय होना चाहिए। तो पहली कसौटी ये है कि आपकी कॉपी पढ़ने में उसको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए सुंदरता और अच्छी कॉपी सुंदर लगे तो तो और अच्छी बात है, लेकिन पहली बात यह है कि वो पठनीय हो। और दूसरी बात, वर्तनी की गलती कम हो। वर्तनी की गलती क्या हो? हाँ, स्पेलिंग की गलती कम। स्पेलिंग ठीक वैसे ही है जैसे चाय में कोई मच्छर गिर गया हो, नहीं तो गेस्ट उसको कैसे, आपको कहा जाए गेस्ट को अंक देना है, कैसे देगा? एक आध तो चलिए छुप जाता है, नहीं मान लीजिए ये कहे कि मिक्सचर खिला देंगे, उसमें गिरा हुआ है कुछ, चलिए छुप जाएगा, है ना। लेकिन अगर वर्तनी की बार बार गलती हो रही हो तब वो अच्छे अंक नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? चूँकि आपको डीएसपी बना रहा है, आपको डिप्टी कलेक्टर बना रहा है, क्योंकि उसके पास जो कॉपी है ये सोच के वो चेक कर रहा है कि ये व्यक्ति क्या बनेगा, बीडीओ बनेगा, अधिकारी बनेगा। और अधिकारी की कॉपी में तो आप स्वयं को एक अधिकारी समझिए और सोचिए कि हम अगर गल, गलत लिखेंगे, गलती तो खैर सब कोई लिखता है, लेकिन एक दो चलेगा, लेकिन अगर ज़्यादा आप हर पैरा में गलती लिखते हैं तो इसका मतलब है कि उसको सुधारने की आवश्यकता। और सुधारना बहुत कठिन काम नहीं है, सुधारना बहुत कठिन काम नहीं है, इसलिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पचास शब्द गलत लिखते हैं, इससे ज़्यादा गलत नहीं लिखते, है ना। कोई भी व्यक्ति पचास वर्ड से ज़्यादा गलत नहीं लिखता, वही गलती वो रिपीट करता है, इसलिए उसको लगता है कि हम ज़्यादा गलत लिखते हैं, है ना। अगर आप ध्यान देंगे कि आप कौन-कौन से शब्द गलत लिखते हैं और जो गलत लिखते हैं उसको एक अलग कॉपी बनाइए, अलग पेज बनाइए कि हम जी क्यों की गलत लिखते हैं, हम अभूतपूर्व गलत लिखते हैं, हम की गलत लिखते हैं, है ना। कोई वर्ड होगा, ऐसे मुश्किल से पचास शब्द होंगे। और जैसे ही उसको आपने अलग कर लिया और थोड़ा सा ध्यान दे दिया एक दो बार, तो फिर वो गलतियाँ कम होने लगेंगी। फिर वो प्रैक्टिस में आ जाएगा कि आपकी गलती कम, धीरे धीरे आप उसको उसको सुधार लेंगे। अगर छोड़े रहेंगे कि हम जी बहुत गलती करते हैं, ऐसा नहीं है। कोई भी व्यक्ति कितनी गलती कर लेगा, पचास शब्द कर लेगा। डिक्शनरी होती ही कितनी बड़ी है, शब्द वही पुनरावृत्त होते रहते हैं, है ना। जैसे घर में मसाले सब निश्चित होते हैं, ठीक वैसे ही आपके शब्द की डिक्शनरी क्या होती है, निश्चित होती है। तो जो शब्द गलत लिखते हैं उसको आपको क्या कर लेना है, सुधार लेना है। तो दूसरी, दूसरा ध्यान ये देना है कि वर्तनी की गलती कम से कम हो।
तीसरा ध्यान ये देना है कि आपका परीक्षक से प्रथम परिचय है, पहली बार परिचय हो रहा है और आप हैं नहीं, जो अंक दे रहा है उससे आपका क्या हो रहा है, पहला परिचय हो रहा है। और माध्यम क्या है? माध्यम आपकी कॉपी है और कॉपी में लिखा हुआ आपका विचार है और विचार से जुड़ा हुआ निबंध है। निबंध के माध्यम से आपके विचार को वो जान रहा है, आपके भाव को जान रहा है। और ये जो लिखना है ये व्यक्तित्व का, आप कह सकते हैं व्यक्तित्व का, व्यक्तित्व की जांच के लिए। निबंध किस लिए पूछा जाता है? पर्सनालिटी टेस्ट के लिए पूछा जाता है, ठीक है। जीएस जो है, जीएस में तो ज्ञान अधिक होता है, नॉलेज अधिक होता है विचार से। जो जीएस का पेपर होता है वो क्या होता है? ज्ञान अधिक है, फैक्ट्स अधिक है विचार से, तो इसलिए आपकी गलती वहाँ छिप जाती है। आपने प्रियम्बल पढ़ लिया, आपने ज्योग्राफी का कोई पोर्शन पढ़ लिया, उसको लिख दिया, तो जीएस की तैयारी तो कम दिनों में हो जाती है। आपको एक टॉपिक पढ़ाया जाएगा, आप समझ लेंगे, उसको लिख लेंगे, बहुत आसान। लेकिन विचारों की तैयारी एक दिन में नहीं होती। निबंध में क्या होता है? निबंध में विचार अधिक होते हैं, ये अधिक होते हैं ज्ञान से। ज्ञान का मतलब यहाँ फैक्ट्स से। फैक्ट्स से ज़्यादा क्या होते हैं? विचार होते हैं। विचार एक दिन में बनते नहीं, और विचारों को कैरी कौन करता है? आपका लैंग्वेज, भाषा। और भाषा भी एक दिन में नहीं बनती, बहुत समय लगता है, है ना। तो निबंध लिखना क्या है, इसलिए ज़्यादा कठिन माना जाता है, क्योंकि एक दिन में आपकी भाषा भी नहीं बनेगी। आपको जीएस का कोई एक टॉपिक पढ़ा दिया जाएगा, आप समझ लेंगे, उसको लिख लेंगे, समस्या ही नहीं है, केवल समझने की समस्या है, है ना। क्योंकि फैक्ट्स उसके साथ साथ रहते हैं, इसलिए आपको कैरी करने में कोई दिक्कत नहीं होती, बताने में कोई दिक्कत नहीं होती। आप इतिहास पढ़ते हैं, मान लीजिए जीएस पढ़ा आपने और अठारह सौ सत्तावन किसी ने पढ़ा दिया, अठारह सौ सत्तावन के कारण क्या थे, तो आपने पांच कारण जान लिए, पांच कारण लिख दिया, फैक्ट्स उसके साथ साथ हैं, लिखने में कोई दिक्कत नहीं, आपने जल्दी मुश्किल से एक दो एक दो क्लास में आप लिखना शुरू कर देंगे। लेकिन निबंध में ऐसा नहीं होता। निबंध में समस्या होती है क्योंकि हर टॉपिक क्या होता है, अलग अलग एक विचार से जुड़ा होता है, और विचारों को आपको कितने शब्दों में लिखना है, सात सौ। इसलिए चूंकि विचार बने नहीं हैं, उसका प्रबंधन नहीं हुआ है, तो एक दो पैराग्राफ में आपके सारे स्टॉक क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। तो उसकी भी तैयारी होगी। तो सबसे पहले हमने क्या ध्यान दिया कि कॉपी क्या कैसी हो, हैंडराइटिंग सुंदर हो, कॉपी अच्छी हो, और चूंकि ये व्यक्तित्व की जांच है, वर्तनी की गलती कम हो। इसके अलावा आप जरा देखिए, कोई आपके मन में डाउट होगा, कोई सवाल होगा तो आप पूछिएगा।
अब जो हम लोग प्रारंभ कर रहे हैं परीक्षक के लिए कर रहे हैं, परीक्षक को ध्यान में रखते हुए। निबंध का प्रारंभ किस लिए कर रहे हैं हम? हमको, मेरा उद्देश्य क्या है? क्या परीक्षक को ध्यान में रखते हुए, यानी अंक पर आपका ध्यान है, मैक्सिमम अंक मिले इस पर आपका ध्यान, यानी सौ में आपको साठ प्लस चाहिए कम से कम। तो कैसे देगा अंक परीक्षक? कैसे अंक देगा परीक्षक? अंक देगा। अब इसको कई तरीके से आप प्रारंभ कर सकते हैं। मान लिया कोई कविता से आपने कोई भी कविता से प्रारंभ किया, हो सकता है कि इस कविता से वो जानकार हो, न भी जानकार हो, तो कविता से प्रारंभ किया, यानी ये प्रारंभ आपका माना जाएगा कि मौलिक प्रारंभ है, मौलिकता इसमें आपको दिखे। मान लिया आपने दिनकर की कोई कविता से प्रारंभ किया, मान लिया कोई कबीर की कविता से, किसी की भी कविता से प्रारंभ किया, तो इससे क्या दिखाई दे रही है? आपकी मौलिकता दिखाई दे रही है। और निबंध क्या है? निबंध है देखिए भोज घड़ी को, और आप दिनकर को कोट कर रहे हैं, कबीर को कोट कर रहे हैं, तो कबीर ने तो कुछ लिखा होगा तो ये सोच के नहीं लिखा होगा कि हमारा यूज कोई निबंध में करेगा। मान लिया आपने तुलसी को कोट किया, मान लिया आपने शेक्सपियर को कोट किया, तो ये आपकी क्या दिखा रही है? तो परीक्षक को ये पता चलेगा कि ये लड़का मौलिक सोच रखता है। हो सकता है आपने संविधान के प्रियम्बल को कोट किया हो, ठीक है। अब प्रियम्बल जब बना था तो ये थोड़ी सोचा गया था कि इसका यूज़ निबंध में होगा, लेकिन आपने इसका यूज़ कैसे किया? निबंध में किया, यानी ये आपकी मौलिकता को बता रहा है। तो पहला तो परीक्षक ये खुश हुआ कि लड़का क्या है, रटा हुआ नहीं है, मौलिक सोच है इसकी, ठीक है। दूसरा दूसरा आप प्रारंभ कर सकते हैं किसी दार्शनिक कथन से। मान लिया आपने विवेकानंद का कोई कथन कोट किया, कोई फिलॉसफी से, लेकिन ये सारे स्टार्ट किसको जस्टिफाई कर रहे हैं? इसको केंद्र में रखते हुए आप कर रहे हैं, इसको सोचते हुए कर रहे हैं। कोई दार्शनिक कथन से शुरू कर सकते हैं, ठीक है। हो सकता है तीसरा कोई स्टोरी से आप प्रारंभ कर सकते हैं, स्टोरी से, यानी कोई लघु कथा से, कोई लघु कथा से प्रारंभ कर सकते हैं। अब मन में सोचना है कि आखिर हम कैसे प्रारंभ करें, कोई छोटी सी स्टोरी से, लेकिन ये स्टोरी ऐसी ना हो कि बिल्कुल वो आसान, मतलब बहुत प्रचलित या सतही, जैसे कोई स्टोरी बना देता है कि राम और श्याम दो भाई हैं, है ना, ने बनाया था, अब अभी हम बता रहे हैं, फिर लास्ट में बताएंगे। लेकिन ये स्टोरी कैसी हो, जैसे कोई विवेकानंद से जुड़ी है, कोई महात्मा बुद्ध से जुड़ी कोई गांधी से जुड़ी स्टोरी, कोई फिलॉसफी से जुड़ा हुआ बड़े बड़े दार्शनिक हुए हैं, मान लीजिए लाओत्से की कोई स्टोरी, या न भी हो तो उनके नाम से जोड़ दी गई है, है ना। बुद्ध से न आप मिले हैं न परीक्षक मिला है, मिला है, लेकिन हम कोई एक ऐसी स्टोरी बनाएंगे जो बुद्ध के विचारों से मिल जाएगी और ये सही प्रतीत होने लगेगा कि ऐसा बुद्ध ने कहा होगा। क्लियर हुआ? तो आप कोई नकली स्टोरी भी बना सकते हैं, लेकिन वो स्टोरी किससे जुड़ी हुई हो, बड़े व्यक्तित्व से जुड़ी हुई। अब ऐसा नहीं स्टोरी बनाना है कि सुबह सुबह वह जा रहा था तो अचानक ये चौराहे पे मिल गया, है ना। तो ये जो ये जो परीक्षक को लगता क्या है ना कि ये नकली स्टोरी बना रहा है और इसका कोई यूज़ नहीं। आप हमेशा अपने को इस पोस्ट पे सोचिए कि आप एक डिप्टी कलेक्टर हैं, है ना, एक विद्यार्थी नहीं है, तो आपकी स्टोरी उसी को जस्टिफाई करनी चाहिए। यानी ये स्टोरी पढ़ करके परीक्षक को लगे कि नहीं इसमें कुछ मौलिकता है, कुछ अच्छी बात है, कुछ जानकारी है। चौथा प्रारंभ हो सकता है कोई स्वयं लोकोक्ति ही हो। हो सकता है कि कोई राजस्थान का विद्यार्थी परीक्षा दे रहा हो और राजस्थानी भाषा में कोई लोकोक्ति हो उससे जुड़ी हुई, और ये भी हो सकता है कि जो लोकोक्ति राजस्थानी या जो पहाड़ी बच्चा है, हरियाणवी बच्चा है, अगर उसको लगता है कि भाई ये परीक्षक को नहीं आता होगा तब तो और ज़्यादा अच्छी बात। यानी आपने कोई ऐसी लोकोक्ति कोट की जो परीक्षक को भी नहीं आ रहा है, तो मैंने यानी आपने कुछ सिखा दिया उसको, ऐसा हो सकता है, है ना। क्योंकि आप बिहार की पृष्ठभूमि से हैं तो बिहार के लोग उतना जा मतलब वहाँ की लोकोक्तियों को समझते हैं। लेकिन अगर कोई हरियाणा का बच्चा बिहार पीसीएस दे रहा हो, नहीं, वो हो सकता है राजस्थान का लड़का दे रहा हो, और राजस्थानी भाषा में मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, जयपुरी में कोई हो, कुमाऊनी और गढ़वाली में कोई गीत हो, कोई लोकोक्ति हो या कोई लोकगीत हो। तो लोकगीत का मतलब ये नहीं कि पूरा लिख देना, मुश्किल से दो तीन लाइन लिखना है, क्योंकि लोकगीत का नहीं है ये, निबंध का पेपर है, ठीक है। हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि आपको केवल अभी प्रारंभ सोचना है। कोई लोकगीत हो तो उस निबंध को क्या कर रहा हो, जस्टिफाई कर रहा हो। तो अगर ऐसा आप कुछ चुन पाते हैं कि परीक्षक को भी नहीं आ रहा हो, तब तो ये और अच्छी बात है, बेहतर बात, क्योंकि परीक्षक को लगता है कि विद्यार्थी एक ऐसी बात लिख रहा है जो हमको भी नहीं आ रहा है, नहीं है कि नहीं, यानी examinee is better than examiner. अगर ये भाव आ गया तो, तो बहुत अच्छे अंक देगा वो, ठीक है। पांचवी बात, कोई प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक तरीके से भी शुरू कर सकते हैं। जैसे कोई कहे खोज घड़ी कोहड़ा में, अब कोई कह सकता है कि समय क्या है, क्वेश्चन मार्क।
है ना। प्रबंधन किसे कहते हैं, क्वेश्चन मार्क। अब आपने पहला दो लाइन क्या कर दिया, क्वेश्चन से ही शुरू कर, ऐसे भी शुरुआत कर सकते हैं। छठी बात, कोई करंट घटना से भी शुरू कर सकते हैं। आपने जीएस में कोई चीज़ पढ़ा हो, कोई करंट घटना हो, तो शुरुआत कर सकते हैं। यानी प्रारंभ करने के कई तरीके हैं, लेकिन इन सभी तरीकों का उद्देश्य ये है कि हमारा जो परीक्षक है वो अच्छे से अच्छा अंक दे, ठीक है। और पैराग्राफ कितना बड़ा होना चाहिए शुरुआती, पैराग्राफ छोटा होना चाहिए सदैव, आगे भी उसको कंटिन्यू करना है। बड़े पैराग्राफ किसी को अच्छे नहीं लगते। ठीक वैसे ही है जैसे आप अतिथि को एक ही साथ चार रोटी दे दीजिए या बारी बारी से दीजिए, क्या अच्छा लगेगा? आप घर में जब खाना किसी को खिलाते हैं तो कैसे खिलाते हैं? एक ही बार पाँच पाँच ही खाते होंगे, पाँच एक ही बार दे दिया, नहीं वो अच्छा लगेगा या बारी बारी से आप देंगे एक एक करके, क्या अच्छा लगेगा? तो छोटे छोटे पैराग्राफ अच्छे, एक ही साथ आपने लिख दिया एक पेज का पैराग्राफ, वो नहीं पढ़ेगा। आपकी कॉपी पढ़े ये आपका दायित्व बनता है, उसका कोई दायित्व नहीं है, है ना। रिजल्ट आपका होना है कि उसका होना है, नहीं होना है उसका। आपका दायित्व बनता है कि आपकी कॉपी को वो ध्यान से पढ़े, और इसके लिए इसके लिए वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि लड़का डीएसपी बनेगा, डिप्टी कलेक्टर बनेगा, तो उसी स्तर की कॉपी होनी चाहिए। यानी कॉपी का, भाषा का, वर्तनी का, लिखावट का स्तर क्या होना चाहिए, उसी रूप में होना चाहिए। और दूसरी बात कि जो परीक्षक है उसको कुछ नया सा लगे, नयापन सा महसूस, कुछ मौलिक सा महसूस हो उसको, और ये महसूस कराए कि नहीं इस बच्चे में थॉट प्रोसेस, ये जो विचार रखता है वो औसत से अच्छा रखता है। आपने हो सकता है गांधी को कोट किया हो, आपने बुद्ध को कोट किया हो, बहुत सारे लोग हमारे यहाँ थिंकर्स हैं। हो सकता है रविन्द्रनाथ टैगोर को आपने कोट किया हो, राधा कृष्णन जी को कोट किया हो, दिनकर को, नागार्जुन, बहुत सारे लोग हैं। इतिहास में इतने सारे, इतिहास के इतने प्रसंग हैं, भूगोल के इतने प्रसंग हैं, तो कहीं से भी आप ले सकते हैं। लेकिन पर, ये ध्यान रहे कि मेरा ये परीक्षक से क्या है, पंद्रह मिनट का परिचय है, और प्रारंभ तो और पहला परिचय, तो इस पहले परिचय में इतनी इतनी शिद्दत से मिलना है, इतने प्रेम से मिलना है और इतनी गर्मजोशी से मिलना है कि परीक्षक जो है कॉपी को देख करके, विचार को देख करके अंक पहले ही मन में सोच ले। पहला पैराग्राफ मन बना देता है कि हमको कितना अंक देना है। तो पहले पैराग्राफ को अगर आपने कंटिन्यू, किसी ने सोच लिया कि तो साठ प्रतिशत के लायक है कॉपी, सौ में साठ दिया जा सकता है, थोड़ा और आगे आपने अच्छा कर दिया और अंत भी अच्छा लिखा, तो फिर परीक्षक आपकी कॉपी को पुनः पलटता है।
ठीक है, पुनः पल पलटा, इसका मतलब है कि साठ प्रतिशत से अच्छा अंक देगा वो। लेकिन वो पढ़ता गया पढ़ता गया और सोचा शुरू में अच्छा, फिर धीरे धीरे क्या होता गया, घटता गया। तो हो सकता है कि सौ में वो कितना दे दे, तीस दे दे, पैंतीस दे दे, चालीस दे दे। इसका मतलब है कि वो रेस से आप क्या हो गए, बाहर हो गए। यहाँ तो एक एक अंक का मामला है, तो इसलिए कोशिश करना है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा लिखिए, कैसे हम लोग लिखेंगे, प्रारंभ लिखिए। प्रारंभ करने का कई तरीका, कविता से प्रारंभ करके देखते हैं। एक आपने नाम सुना होगा, एक कवयित्री है महादेवी है वर्मा। देखिए इनकी कविता है, तू मोती के द्वीप स्वप्न में रहा खोज, तू मोती के द्वीप स्वप्न में रहा खोजता, तो का समय दिलासा जम जाएगा। महादेवी वर्मा की कविता है, तू मोती के द्वीप स्वप्न में रहा खोजता, तब तो बहता समय सिलासा जम जाएगा। तो जो समय है वो क्या हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तू मोती के द्वीप स्वप्न में रहा खोजता। कई लोग स्वप्नों में खोजते रहते हैं, नहीं, कर्म कम होते हैं स्वप्न ज़्यादा। बिल्कुल स्वप्न होने चाहिए, क्योंकि आदमी सपना ही नहीं देखेगा तो बनेगा। जैसे आप सपना देखते हैं भाई डिप्टी कलेक्टर बने, तो सपना तो हो, लेकिन जीवन सपना में ही तो ना हो जाए। होता है ना कि कई लोग दीवा स्वप्न देखते हैं। दीवा स्वप्न मतलब डे ड्रीम, दिन में ही सपने। क्लास में बैठे बैठे मसूरी पहुंच जाएंगे, नहीं क्लास में बैठे और कहाँ चले गए, बीपार्ट में चले गए ट्रेनिंग में, नहीं। सात रंग के सपने, बहुत तरह के सपने, ठीक है, सपने जरूरी है, लेकिन सपने हकीकत में उतरें इसके लिए कर्म भी जरूरी है। तो महादेवी वर्मा कह रही है, तू मोती के द्वीप स्वप्न में रहा खोजता। पैरा चेंज करके लिखे, स्वप्न तभी जमीन पर उतरते हैं, स्वप्न तभी जमीन पर उतरते हैं, स्वप्न तभी जमीन पर उतरते हैं जब उसके पीछे, जब उसके पीछे कर्म का सम्यक प्रबंधन, कर्म का, कर्म का सम्यक प्रबंधन, कर्म का सम्यक प्रबंधन तथा परिश्रम की पराकाष्ठा होती है, तथा परिश्रम की पराकाष्ठा होती है। हमारे चारों तरफ, हमारे चारों तरफ आकर्षण है बाजारवाद का, हमारे चारों तरफ आकर्षण है बाजारवाद का, कॉमा उपभोक्तावाद का, उपभोक्तावाद का। किंतु आकर्षण मुक्त होकर, किंतु आकर्षण मुक्त होकर जो साधक समय के महत्व को समझते हुए, समय के महत्व को समझते हुए सचेत, सचेत, सजग एवं प्रतिबद्ध होता है वही सफल हो सकता है, क्योंकि क्योंकि छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप खिली हुई, क्योंकि छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप खिली हुई हो, जब धूप खिली हुई हो। ठीक है, एक तो प्रारंभ ऐसे हुआ, दूसरे तरीके से प्रारंभ देखिए, आप ही जज कीजिएगा कि कैसे प्रारंभ करना ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, अब दूसरे तरीके से, इसमें हम लोग कविता से प्रारंभ नहीं करेंगे, किसी और चीज़ से, है ना। दूसरा प्रारंभ लिखिए, उन्नीसवीं सदी के, उन्नीसवीं सदी के, उन्नीसवीं सदी के प्रसिद्ध चिंतक और दार्शनिक, प्रसिद्ध चिंतक और दार्शनिक विवेकानंद, विवेकानंद कहते हैं, डैश दे करके लिखे, हम उसी नदी में दोबारा स्नान नहीं कर सकते, उसी नदी में दोबारा स्नान नहीं कर सकते। क्या मतलब कहने का? आपने एक बार स्नान कर लिया, फिर चाहे कि जी उसी नदी में कर लिया, अब तो पानी बदल गया। क्या हमने जो श्वास लिया क्या वही हवा अब रह गई? क्या जो दृश्य देखा वही दृश्य रह गया? समय तेजी से बदलता रहता है। लेकिन विवेकानंद क्या कह रहे थे? इस समय का महत्व काफ़ी अधिक है। समय लौट के नहीं आता। बाकी जो है, मान लिया कि थोड़ा स्वास्थ्य खराब हुआ तो दवा से ठीक हो जाएगा एक बार, लेकिन समय जब खराब हो गया तो लौट के नहीं आता। ठीक है, अब विवेकानंद ने कहा होगा कि नहीं कहा होगा, हमने जोड़ दिया। मैंने एक झूठ को जोड़ दिया किसके साथ? समझ में आ गई बात। विवेकानंद से न वो जाके पूछने वाले हैं, और न विवेकानंद जिंदगी भर क्या बोले होंगे वो कोई जांच परख है, है परख नहीं है। लेकिन आपके निबंध में वो लेखन पूरा हो गया, जो आपका उद्देश्य था वो क्या हो गया, पूरा हो गया। ठीक है, पैरा चेंज करके लिखिए धीरे धीरे। अचानक कैसे सबकी तैयारी होती है ना, तीन चार महीना जब हम लोग पढ़ेंगे तो अच्छा आपके क्या हो जाएगा, आ जाएगा। कहने का मतलब कि हमने एक दार्शनिक स्टेटमेंट को, हम किसी से इस दार्शनिक स्टेटमेंट को जोड़ सकते हैं। हम जोड़ सकते थे बुद्ध से, नहीं, हम जोड़ सकते थे रविन्द्रनाथ टैगोर से, सब में फिट हो जाता। ठीक है, लेकिन अगर कविताएं आप किसी से जोड़ेंगे तो कविताएं लोक प्रचलित होती हैं, किसकी कौन कविता है वो जेहन में हाँ, बना रहता है। ठीक है, देखिए पैरा चेंज करके लिखिए। निश्चित रूप से, निश्चित रूप से समय सबसे अधिक शक्तिशाली है, समय सबसे अधिक शक्तिशाली है, पूर्ण विराम। समय मलहम भी है और नस्तर भी, चाकू भी। समय मलहम भी है, नस्तर भी, चाकू। समय मलहम भी है और नस्तर भी।
अर्थात जिसने समय के महत्व को समझा, जिसने समय को के महत्व को समझा, जिसने समय के महत्व को समझा, वह अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहा। वो अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहा, क्योंकि क्योंकि समय का चूका विद्यार्थी, समय का चूका विद्यार्थी, चूका, हाँ समय चूक जाए विद्यार्थी का, बरसात का चूका हुआ किसान, बरसात का चूका हुआ किसान तथा डाल का चूका हुआ बंदर कहीं का नहीं रहता, तथा डाल का चूका हुआ बंदर कहीं का नहीं रहता। ब्रैकेट में लिखिए ग्रामीण लोकोक्ति। ये लोकोक्ति कहाँ का है? ग्रामीण लोकोक्ति। तो आपने दूसरा प्रारंभ किससे किया है? एक स्टेटमेंट से। एक तीसरा प्रारंभ लिखिए, कहीं से भी प्रारंभ कर सकते हैं। सफलता एक दुर्घटना नहीं है, पैरा चेंज करके लिखिए। आपने एक तीसरे तरीके से प्रारंभ किया। सफलता एक दुर्घटना नहीं है, सफलता एक दुर्घटना नहीं है, वरन प्रतिबद्ध परिश्रम, प्रतिबद्ध परिश्रम अनवरत प्रबंधन, अनवरत प्रबंधन तथा समय के सदुपयोग पर निर्भर है, समय के सदुपयोग पर निर्भर है। जो समय के महत्व को नहीं समझता उसका इतिहास नहीं लिखा जाता। अपराजेय नेपोलियन, नेपोलियन अपने को अपराजेय कहता था, अपराजेय नेपोलियन पाँच मिनट के विलंब के कारण, पाँच मिनट के विलंब के कारण बंदी बना और अपमान की मौत मरा, बंदी बना और अपमान की मौत मरा। हम भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास में पाँच मिनट के विलंब के कारण बंदी बना और अपमान की मौत मरा। भारतीय इतिहास में अनेक ऐसे प्रसंग हैं, भारतीय इतिहास में अनेक ऐसे प्रसंग हैं जहां सचेत सतर्क, सचेत एवं सतर्क होकर समय का प्रबंधन नहीं किया गया, समय का प्रबंधन नहीं किया गया, तब हार का सामना करना पड़ा। पैरा चेंज करके लिखिए, भाग्य भी कर्म का ही अनुकरण करता है, भाग्य भी कर्म का ही अनुकरण करता है, भाग्य भी कर्म का ही अनुकरण करता है या अनुगमन करता है। यानी कर्म आगे आगे रहता है, पीछे से क्या रहता है? भाग्य चलता रहता है। जो खेती कौमा उपलब्धि या लक्ष्य, खेती उपलब्धि या लक्ष्य भाग्य के सहारे है, भाग्य के सहारे है, उसकी सफलता संदिग्ध है, उसकी सफलता संदिग्ध है, क्योंकि क्योंकि अब वो प्रोवर्ब लिखिए, अगला खेती आगे आगे, पिछला खेती आगे जागे, अगला खेती आगे आगे, पिछला खेती भागे जागे, अगला खेती आगे आगे, पिछला खेती भागे जागे, है ना। तो ये तीसरे तरीके से प्रारंभ। अब चौथे तरीके से प्रारंभ लिखिए, लक्ष्य पर गड़ी आंखें भला कब देख पाती, ताज धरती का सजीलापन गगन का। सुना होगा, पंक्ति सुना होगा आपने, सुना है? लक्ष्य पर गड़ी आंखें भला कब देख पाती, ताज धरती का सजीलापन गगन का। क्या मतलब है इसका? लक्ष्य पर गड़ी आंखें भला कब देख पाती, साज धरती का सजीलापन गगन का। यानी जिसकी आंखें लक्ष्य पर गड़ी हों वो नहीं देख पाती कि धरती कितनी सजी हुई है, अगर गगन कितना सजीला है। यानी आस पड़ोस के आकर्षण, ये हमारे चारों तरफ मीना बाजार है। इस मीना बाजार में आंखें नहीं फंसती। किसकी आंखें? जिसकी आंखें लक्ष्य पर गड़ी। तो लक्ष्य पर गड़ी आंखें भला कब देख पाती, देखने का अवसर कहाँ है? किसका? साज धरती का। धरती का साज तो सजा ही हुआ है, सारे आकर्षण क्या कर रहे हैं आपको बैकवर्ड खींच रहे हैं, अट्रैक्शन। इन सब फोर्स को आगे करके छोड़ करके कोई आगे देखता है तभी वो क्या होता है, सफल होता है। अधिकांश लोग क्या रहते हैं, धरती के साज में ही फंसे रह जाते हैं। नहीं, लक्ष्य पर गड़ी आंखें भला कब देख पाती, साज धरती का सजीलापन गगन का। पैराचेंज करके लिखे। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ के बाद विस्मय बोधक चिन्ह नहीं, विस्मय बोधक चिन्ह समझते हैं ना? जी हाँ, धरती का साज और गगन का सजीलापन, धरती का साज और गगन का सजीलापन उन्हें ही आकर्षित करता है, उन्हें ही आकर्षित करता है जो समय के महत्व को नहीं समझते, जो समय के महत्व को नहीं समझते, जो समय के महत्व को नहीं समझते। पूर्ण विराम। छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप खिली होती है। छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप खिली होती है। पूर्ण विराम। किसी को भी अच्छी और सुंदर दुनिया, किसी को भी अच्छी और सुंदर दुनिया, किसी को भी अच्छी और सुंदर दुनिया थाली में परोस कर नहीं मिलती। किसी को भी अच्छी और सुंदर दुनिया थाली में परोस कर नहीं मिलती, थाली में परोस कर नहीं मिलती।
पूर्ण विराम। ईसा मसीह को भी सलीब पर, सुना है ना, ईसा मसीह को टांग दिया गया, ईसा मसीह को भी सलीब पर पर कष्ट झेलना पड़ा। सलीब पर जो टांगा है मसीह को देखा होगा आपने, कष्ट झेलना पड़ा। पूर्ण विराम। राम को भी मर्यादा पुरुषोत्तम बनने हेतु चौदह वर्ष का वनवास सहना पड़ा। महात्मा बुद्ध को भी, महात्मा बुद्ध को भी तथा बीसवीं सदी के महानायक गांधी को भी, बीसवीं सदी के महानायक महात्मा गांधी को भी तथा उनके संघर्ष जनित सफलता पर यदि ध्यान दिया जाए, तथा उनके संघर्ष जनित सफलता पर यदि ध्यान दिया जाए, तथा उनके संघर्ष जनित सफलता पर यदि ध्यान दिया जाए, तब एक सत्य सार्वभौमिक रूप से तार्किक है, एक सत्य सार्वभौमिक रूप से तार्किक है, एक सत्य सार्वभौमिक रूप से तार्किक है कि सबने सही समय पर सही निर्णय लिया, सबने सही समय पर सही निर्णय लिया, सही समय पर सही निर्णय लिया। ठीक है, तो आपने कितने तरह से प्रारंभ लिखा? चार। एक और लिख लीजिए, है ना, एक और लिख लीजिए। ऋग्वेद, क्षण त्यागे कुतो विद्या, कण त्यागे कुतो धनम, क्षण त्यागे कुतो विद्या, कण त्यागे कुतो धनम। पैरा चेंज करके लिखे, अर्थात समय कौमा क्षण के महत्व को जिसने त्याग दिया, के महत्व को जिसने त्याग दिया, महत्व को जिसने त्याग दिया, वह विद्यार्थी नहीं हो सकता, वह विद्यार्थी नहीं हो सकता। हम एक सजग चैतन्य विद्यार्थी वही है, एक सजग चैतन्य विद्यार्थी वही है जिसने जिसने संत तुलसीदास की नसीहत को नसीहत को शत प्रतिशत समझा है, शत प्रतिशत समझा है। का बरखा जब कृषि सुखाने, समय चूक का पछताने। हाँ, पैरा चिन्ह, और इसको बीच में लिखना है, दोनों हाशिए के जब कॉपी में लिखेंगे तो उदाहरण सुंदर कहाँ लगता है, बीच में। समय चूक पुनि क्या पछताने, का बरखा जब कृषि सुखाने, बहुत पॉपुलर पंक्ति, पुनि का पछताने, पूर्ण विराम।
का बरखा जब कृषि सुखाने, जब कृषि सूखी गई तो बरसे की क्या उपयोगिता है क्या? पैरा चेंज करके लिखिए। यह जीवन और समय, यह जीवन और समय, पैरा चेंज करके लिखिए, यह जीवन और समय ईश्वर की दी गई नियामत, ईश्वर की दी गई नियामत। राम का आशीर्वाद भी तभी मिलता है, राम का आशीर्वाद भी तभी मिलता है जब हम पंक्ति में आगे रहते हैं। राम का आशीर्वाद भी तभी मिलता है जब हम पंक्ति में आगे रहते। तो आपने अभी तक पांच तरीके से प्रारंभ किया, पांचों में कौन बेहतर लगा? क्या सबका टेस्ट अलग अलग है? नहीं, क्या सेकंड वाला अच्छा लगा? हर आदमी का अपना अपना क्या है। हाँ, जब चिड़िया चुग गई खेत, हाँ बिल्कुल, हाँ ऐड कर सकते हैं बिल्कुल, बहुत सारे कोटेशन है ना। तो आपको कोटेशन भी मिलेगा, हम लोग कम से कम 500 कोटेशन आपको देंगे एक जगह लिखा हुआ, जिसका आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। 500 देंगे। तो आज हम लोगों ने सीखा कि प्रारंभ करने से घबराना नहीं। प्रारंभ करने का एक ही मतलब है कि आप परीक्षक को ये विवश कर रहे हैं कि मेरी कॉपी आप 15 मिनट पढ़िए, नहीं उसके लिए अपने अतिथि को, अपने गेस्ट को अभी 15 मिनट के लिए वो क्या है, वो आपका अंक देने वाला है। और हो सकता है कि वो घर से झगड़ा करके आया हो, नहीं, हाँ, बहुत सारी समस्याओं से घिरा हुआ हो, लेकिन आपकी कॉपी देख करके उसको कैसा महसूस हो, हाँ, कुछ देर के लिए वो गम भूल जाए और उसी में क्या हो जाए, हो जाए, तब इसका मतलब है कि वो आपको 200 से अधिक अंक देगा। तो हम लोग उसी की तैयारी करेंगे और कल फिर क्लास रख लेते हैं, ठीक।